अंतर राष्टी योग दिवस्प प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी योग सत्र का नेत्रित्व करने संयुक्त राष्ट मुख्याले पहुच जहां नरेंद्र मोधी ने संयुक्त राष्ट मुख्याले में योग सत्र का नेत्रित्व किये नरेंद्र मोदी ने का योग जीवन का एक तरीका ये विचार और कारियों में सावधानी वरतने का एक तरीका ये स्वयम के साथ दूसरों के साथ और प्रकृती के साथ सत्भाव से जीने का तरीका सभी प्राचीन भारती परंपराव की तर या जीवन तोर घतिशील आज भारत समेद दुनिया भर्क देशों में नवा विश्वयोग दिवस मनाय जा रहा है विश्वयोग दिवस के मौकेप आज सीयम योगी आदित्यना गोरकपूर के गोरकशनात मंदिर पहुच योगीन लोगों से का योग को जीवन का हिस्सा बना आज लोगों के साब विभिन प्रकार की चनोतिया है कोई सारेदिक बीमारियों से परिशान, कोई तनाओ से परिशान इन सभी से संपूर आर्योकता प्रदान करने में योग की बहुत बड़ी भूमिका है जब से भाती जनता पार्टिक डबल इंजन सरकार सत्ता में आई तब से पुर्वान चलक नक्सा बदला पहले की सरकारों ने पुर्वान चलक को बरबात कर दिया था बस्पा सुप्रीम मयावतिन लखनव इस्थित राज कार्यालेप स्टेट मंडलेवं जिला कमेटी के वरिष्ट अधिकारियों की बैठक लिए उन्होंने का लोग सबाद चुनाओ 2024 की तयारियों में सभी को मजबूती से लग जाना बैठक को संबोधित करते हुए बस्पा प्रमुक ने कह वर्तमान के राजनितिक हालात और उससे निपटने के लिए विपक्षी पार्टियों की गतिविधियों पर हमारी पूरी नजर है अंतराश्टी योग दिवस्प गोंती नगर के मदर्सा दारुल ओल वार्षिया में योग दिवस मनाया गया जिसका आयोज बीजेपी अलप संख्यक मोर्चा ने किया जिसमें सरकार के मंत्री दानिस आजाद अंसारी भी शामिल हुए और नेशनल हाइवे से सट मसूरी गाउं के एक मक्तब मदर्से में छात्र शात्राओं ने योग दिवस मनाया जिसका संचाल मदर्सा मोलाना कासिम हास्मी न किया केंद्री क्रिसी मंद्र नरेंद्र सीङ्ग्टो में विपक्ष के कट बंधन को ठक बंधन बताया एजन्सी अपना काम कर रही मोधी सरकार में सबका विकास हो रहा है कोई पस्चिम्बंगा या तमिल लाडू से आता है तो उसका उत्तर प्रदेश में क्या प्रभाव पड़ेगा यूपी में उनके कहने से कौन वोड़ देदेगा देखिए प्रतिपक्षी दलों की रेली पटना में हो या कहीं और हो उससे भारतिय जनता पार्टि को कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है क्योंकि जोग प्रतिपक्षी दल है उनका ये गठवन्दन पूरी तरह जनता को ठगने वाला ठगवन्दन है इसके पिछे कोई बुद कुल में लखे इन सब लोगों की कोशिस है कि बोदी जी की सरकार जो ट्रांसपरेंसी के साथ काम कर रही है निसाद पार्टी के राष्टी अध्या संजय निसाद द्वार प्रयाग राजेस्त निसाद राज के किले में बन अवैद मस्जिद हटाये जाने का बया अब गर्मा गया संजय निसाद प्रयाग राजजी लेक स्रिंगवेर पूरिस निसाद राज के किले में बनी को लेक विवादित बयान दिया है उन्होंने कहा कि मस्जिद अबयाद धंग से बनाई गई और अगर उसे हटाया नहीं गया तो निशाद समुदाय उसे घंगा में फेक देख लिए यहां बख्वान रामने निशाद राज से घलिम लगाता है वहीं से निशाद राज की सेनर से रावन राज करता है। बग्वान राम रात्री भी श्राम किये थे। जब अग्वान रात्री भी श्राम किये हो तो उनके सीने पर मस्जिद रहागा। यह कैसे सकते हैं। निशनल इन्वेस्टिगेसिंग एजन्सी यानि एन लाॉरेंस बिशनोई गिरो के करीब यूपी के बाहुबली नेत विकास सिंग को गिरफतार किया है। हिरासत की मांग की थी। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुस्कर सिंग धामिन अंतराष्टी योग दिवस के अवसर्प अल्मोडा में योग किया। पुस्कर सिंग धामिन मीडिया से बातचीत में का कि 20 हजार से भी ज्यादा लोगों ने आज यहां योग किया। निश्ची त्रूप्स हम उत्तराखंड को योग और संस्कृति के छेत्र में विख्षित करने के लिए हर संभव प्रयास करेंग। हम आज यह भी संकल्प लेते कि जब तक हां इस लक्ष को प्राप्त नहीं कर लेते तब तक हम चैन से नहीं बैठेंग। कर दो कर दो